भारत की भोगोलिक स्वरूप, संडरचना और भोगोलिक तत्पों से प्रतिरूप है और भारत हर द्रश्टी से काफी विविद तापून है भारत की भोगोलिक संडरचना में लगभग सभी प्रकार के स्थरूप पाए जाते है भारत में हर्याली जमीन, सागर, उंचे पहाड, नसर्गिक छीले, रिविस्तान अधी जैसी स्थान देखने मिलेगी इसलिए भारत में परिटन के वज़ध दुनिया भर की लोगों की तादाद बढ़ती ही जा रही है जैसलमेर भारत के राजिस्थान राजी का एक मशूर शहर है ये पश्यमोतर भारत में स्थित है ये नगर पीले सुन्दर पत्थर का बना हुआ है जो इसकी नगर के विशेश्टा है जैसलमेर स्वर्ण नगडी के रूप में विख्यात है यहां के मंदिर, प्राचीन भवन और प्रासाद भी पिले पत्थर के बने हुए है भारत में जैसलमेर परिटन का सबसे आकरशक स्थल माना जाता है जैसलमेर भारत के मांचित्र में ऐसे स्थल पर स्थित है जहां इसका इतिहास में एक विशेश्ट महत्व है सामायत लोगों की कलपना में ये स्थान धूल वरांधियों से गिरा रेगिस्थान है इस शहर के पिछले 800 वर्षों के इतिहास की गाथाएं भरी हुई हैं जैसल मेर राजने मूल भारती संस्कृती, लोकशैली, सामाजी, मायत आएं, निर्माणकला, संगीत कला, साहित, स्थापत्य आदि के मूल रुपांतरन को बनाई रखा है और दुनिया में काफी मशूर भी है दिल्ली, मुंबई, चेनाई, कोलकाता और रुदायपूर जैसे प्रमुक शहरों में जोदपूर के लिए नेमे तोड़ाने हैं हवायडे के लगभग शहर से 5-6 घंटे का सफर का रास्ता है प्रिपेडिया निजी टाक्सी से जैसलमेर पहुझने के लिए ये अच्छा विकल्प है दिल्ली से जैसलमेर के लिए कही सीधी बसे हैं और सरकारी स्लीपर कोचने में त्रूप चलती है जैपुर में इसे बसों को बदल सकते हैं कुछ इसली पर बसें जोदपूर और उदायपूर से उपलब हैं जैसलमेर से दिल्ली, जोदपूर, जैपूर और दूसरों भारती शहरों से रेल मार्ग एक व्यापक नेटवर्क है और अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है जैसलमेर का मौसम परेटन के लिए दिसंबर से मार्श तक ठीक रहता है जैसलमेर में परेटकों के लिए कई प्रकार विकल्प है जैसे स्थल्द दर्शन, उट की सफारी, लोक संगीत और नरते, जीप सफारी, पैरासलिंग, पैरामोटरिंग, ट्रैक्टर बाइकिंग जैसे साहसी खेलों का लुप उठा सकते हैं उस के लावा, परेटन के लिए जैसलमेर का किला, पट्वों की हविली, सलीम सिह की हविली, नाथमल की हविली, जैन मंदिर, बड़ा बाग, कुर्धरा, खबा किला, व्यास छत्री, सूरी गेट, अमर सागर जी, डेजर्ट नाशनल पार कादी घूमने के लिए परेटन हमारा ये वीडियो कैसा लगा, ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस वीडियोस देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें